हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं महेश स्वागत करता हूं आपका अपने परिवार Aim With Us में। तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज पढ़ने वाले हैं देखिए SSC CGL 2018 से लेके 2023 तक एलजेब्रा के टॉप 20 क्वेश्चन हम लोग कवर करेंगे। अगर आप लोग cgl 2024 दे रहे हैं तो ये सेशन देख के जाइए। सबसे ज़्यादा जितने भी क्वेश्चन समझ जाइए, जितने भी क्वेश्चन लिए हैं इंपॉर्टेंट और सेलेक्टेड लिए हैं जो ssc द्वारा मतलब एग्जाम में कई बार डाटा चेंज करके पूछा गया है, तो आप लोग समझिए ये सेशन इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग इस क्लास की पीडीएफ पाना चाह पाना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा, कमेंट बॉक्स में उसका लिंक मैं दे दूंगा। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है, और ए, एक और बात है, अगर वीडियो में पीछे से कोई आवाज़ आएगी तो उसके लिए दिल से सॉरी, घर से बाहर हूँ तो बाहर ही वीडियो शूट हो रहा है। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। देखिए लिखा गया है x plus y plus z बराबर उन्नीस दे दिया गया है और x square plus y square plus z बराबर आपको एक सौ तैंतीस दे दिया गया है। और कंडीशन क्या दिया गया है, देखिए एक्स जेड बराबर वाई स्क्वायर दे दिया गया है। तो हमसे जेड और एक्स का डिफरेंस हमसे पूछा गया है। तो देखिए इस सवाल को लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है। अगर आप लोगों को मैं बेस्ट अप्रोच बताऊं तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, देखिए कंडीशन क्या दे दिया गया है, एक्स और जेड बराबर आपको क्या दिया गया है, वाई स्क्वायर दे दिया गया है, वाई स्क्वायर दे दिया गया है। अब आप लोगों को देखिए एक्स वाई जेड की ऐसी वैल्यू एज्यूम करना है जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर सके। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, देखिए अगर चार, देखिए नौ चौके कितना होता है, छत्तीस होता है, और छः का स्क्वायर अगर कर देंगे हम लोग कितना आता है, छत्तीस होता है। तो ये कंडीशन हमारी क्या हो जाएगी, फुलफिल हो जाएगी। इसका मतलब हम लोग इसमें क्या कर रहे हैं, इस सवाल को हीट एंड ट्रायल से कर रहे हैं। मतलब अगर आप लोग सोचिए यक्स बराबर चार ले लेंगे और जेड बराबर क्या ले लेंगे, जेड बराबर अगर आप लोग नाइन ले लेते हैं और वाई बराबर देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, देखिए वाई बराबर छः लेंगे तो छः का स्क्वायर कर देंगे छत्तीस, और चार नवा कितना आ जाएगा हमारा, छत्तीस आ जाएगा। तो यहाँ से हमसे क्या पूछा गया है, देखिए जेड माइनस यक्स पूछा गया है। जेड माइनस यक्स मतलब जेड का मान कितना दे दिया गया है, नौ दे दिया गया है, और यक्स का मान कितना दे दिया गया है, चार दे दिया गया है। तो नौ में से चार घटा देंगे तो इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। तो सॉरी, देखिए इस सवाल का राइट आंसर मतलब पहला वाला ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। और ये सवाल देखिए कई बार रिपीट करके पूछा गया है हूबहू डाटा के साथ। एक और क्वेश्चन हम लोग देखने वाले हैं। ये सवाल देखिए ये भी आपके 2018 में पूछा गया था। तो आप लोग समझिए जो एग्जाम में वही क्वेश्चन मैं लिया हूँ जो आपको एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आप लोग इस सेशन को देखना है और पीडीएफ से इसका सॉल्व करना है। देखिए क्या लिखा गया है, x plus y plus z बराबर उन्नीस दे दिया है और एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स बराबर एक सौ चौदह दे दिया गया है। तो जस्ट आपको क्या करना है, वैल्यू पुटिंग करना है तो पुट कर दीजिए, जस्ट अभी मैं बता दिया हूँ। अब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, तो यक्स बराबर आपको चार लेना है देखिए, और वाई बराबर आप लोग क्या ले लेंगे, सिक्स ले लेंगे, और जेड बराबर आपको क्या लेना है, देखिए जेड बराबर हमारा कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, नाइन आ जाएगा।
अब सीधे सीधे आपको क्या करना है, इसमें वैल्यू आपको पुट करके रख देना है। देखिए यहाँ पे अगर चार का क्यूब कर देंगे कितना आ जाएगा, चौंसठ आ जाएगा। और प्लस छः का क्यूब कर देंगे कितना आ जाएगा, दो सौ सोलह। और नौ का क्यूब कर देंगे कितना आ जाएगा, सात सौ उनतीस आ जाएगा, माइनस। अब देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है, थ्री और एक्स का मान कितना दे दिया गया है, चार, और वाई का मान सिक्स है, और जेड का मान कितना दिया है हमारा, जेड का मान नाइन दे दिया गया है। अब देखिए चार तिहाई बारह, बारह नंबर कितना होता है, एक सौ आठ, एक सौ आठ गुणे सिक्स कर देंगे कितना आ जाएगा, छः सौ अड़तालीस आ जाएगा। तो देखिए सात सौ उनतीस में से अगर यहाँ पे छः सौ अड़तालीस लिखता हूँ, अगर इसमें से हम लोग घटा देंगे तो यहाँ पे हमको कितना मिल जाएगा, देखिए यहाँ पे हमें इक्यासी मिल जाएगा। और इन तीनों को अगर आप लोग ऐड कर देंगे तो आपको कितना आ जाएगा, ये तीन सौ इकसठ आ जाएगा। तो रूट से जैसे बाहर निकालेंगे तो इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा, उन्नीस आ जाएगा। तो यानी ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए इस सवाल को लगाने के लिए भी वैल्यू भी पुट कर सकते हैं आप लोग, एक तो ये तरीका है, लेकिन आप लोग देखिए जेड बराबर अगर वैल्यू पुटिंग करेंगे, एक और इसको मतलब हिट एंड ट्रायल ये ऐसे भी लगा सकते हैं। जेड बराबर जैसे अगर आप लोग जीरो पुट कर देंगे तो देखिए यहाँ पे जीरो हो जाएगा, ये टर्म पूरा कट जाएगा और यहाँ पे ये टर्म कट जाएगा। मतलब बस आपको x cube plus y cube का फार्मूला लगाना है और यहाँ से आप लोग आंसर इसका निकाल सकते थे। तो चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये भी क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है, समझ जाइए cgl 2019 में पूछा गया है और 2020 में भी और 2021 में भी। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बस देखिए इस सवाल को मैं एग्जाम वाली मेथड से बताऊंगा तो आप लोगों को बस देखना है अच्छे से और समझना है। देखिए क्या लिखा गया है, A square plus B square plus चौंसठ सी स्क्वायर बराबर यहाँ पे कितना दे दिया गया है, सोलह सी और प्लस थ्री बराबर टू कोष्ट में ए प्लस बी। हमसे वैल्यू क्या पूछा गया, देखिए ए की पावर सेवन प्लस बी की पावर सेवन और प्लस एट सी स्क्वायर का मान हमसे पूछा गया है। देखिए इस सवाल को भी लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है, तो मैं आपको बेस्ट अप्रोच बताता हूँ, आप लोग अच्छे से समझिए। देखिए क्या लिखा गया है, ए स्क्वायर प्लस यहाँ पे है आपका बी स्क्वायर प्लस यहाँ पे चौंसठ हमारा क्या दिया है सी स्क्वायर प्लस यहाँ पे आप लोग थ्री लिखिए और उधर आपको क्या लिखना है, देखिए ये सोलह है, सोलह है ना, इधर ये जाएगा तो कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पे टू हो जाएगा और यहाँ पे कितना आ जाएगा ए प्लस बी तो रहेगा, ए प्लस बी। अब आप लोगों को क्या करना है, देखिए यहाँ पे ये जाएगा इस साइड तो माइनस कितना आ जाएगा, सोलह सी आ जाएगा, सोलह सी आ जाएगा ना। सोचिए अगर आप लोग अगर दो का अगर कोष्ट में इसमें गुणा करेंगे तो यहाँ पे क्या मिलेगा, देखिए टू ए और प्लस यहाँ पे टू बी और माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा, सोलह सी आ जाएगा। लेकिन आपको क्या करना है, देखिए दो यहाँ से कॉमन कर लेना है, जैसे दो कॉमन करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, A plus B minus eight C आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि इतना समझ में आ गया होगा। अब आप लोगों को क्या करना है, देखिए जो इसका कंपेयर है डायरेक्ट आप लोगों को यहाँ से कंपेयर करना पड़ेगा और दो को हमेशा आप लोग देखिए इस टाइप का एक और क्वेश्चन लिया हूँ, आगे अभी भी आपको दिख, दिखने वाला है।
तो दो को क्या करना है, बाहर हमेशा रखना है। अब देखिए ए का गुणांक क्या है यहाँ पे, ए का मान अगर निकालना चाहेंगे यहाँ पे क्या, देखिए इसका मान यहाँ पे क्या है वन है और इसका गुणांक यहाँ पे क्या है वन है, तो वन बटा में वन करेंगे तो मतलब ए बराबर आपको क्या मिल जाएगा, वन मिल जाएगा। ए बराबर वन आ गया है, ए बराबर कितना मिल गया है हमें, वन मिल गया है। देखिए ए बराबर वन और बी बराबर क्या आपको मिलेगा, देखिए इसका कोफिशिएंट कितना दिया है, वन दिया है, तो बी बराबर कितना आ जाएगा वन, इसका भी वन है, वन बाई वन कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। अब आपको सी बराबर क्या पुट करना है, तो आप लोग अच्छे से समझिए। देखिए सी का मान यहाँ पे कितना दिया है एट सी, यानी सी बराबर यहाँ से हमें कितना मिलेगा माइनस एट सी। अब बटा में यहाँ पे देखिए सी का कोफिशिएंट क्या दिया है, चौंसठ दिया है, तो यहाँ पे चौंसठ लिखेंगे और डिवाइड कर देंगे आठ अठाई चौंसठ, मतलब सी बराबर आपको कितना मिल जाएगा, तो सी बराबर माइनस एक बटा में आठ मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि इतना समझ में आ गया होगा। देखिए आज बाहर हूँ इसलिए थोड़ा छोटा बड़ा करेंगे तो आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। बाकी आपको इसकी सोल्यूशन पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। देखिए यहाँ पे क्या हम लोग हमसे क्या पूछा गया है, फोर ए की पावर सेवन, तो यहाँ पे फोर और ए का मान कितना है वन, वन की पावर सेवन करेंगे वन आ जाएगा, प्लस बी का मान वन है और उसके बाद से प्लस यहाँ पे क्या दिया गया है, प्लस दिया गया है। अब देखिए प्लस माइनस हमारा क्या बनेगा, वन मिनट कहीं मिस्टेक तो नहीं हुआ है ना, नहीं सही है। देखिए यहाँ पे एट है और देखिए माइनस एक बटा में आठ का अगर आप लोग स्क्वायर करेंगे कितना आ जाएगा, एक बटा में चौंसठ आ जाएगा। देखिए आठ से जैसे अगर आप लोग इसको डिवाइड करेंगे आठ अठाई चौंसठ, यहाँ पे आठ और चार प्लस एक यानी पाँच सही एक बटा में आठ। इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा, पाँच सही एक बटा में आठ, यानी ऑप्शन नंबर कौन सा सही है भैया, तो ऑप्शन नंबर आपका डी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये भी क्वेश्चन ssc कई बार रिपीट करके पूछी है, तो आप लोग इसको अच्छे से समझिए। देखिए लिखा गया है A plus B plus C बराबर सिक्स दे दिया गया है और A B plus B C plus C A बराबर चार दे दिया गया है, तो आपको A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का मान हमसे पूछा गया है। तो देखिए इस सवाल को लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है। देखिए एक तो डायरेक्ट तरीका है, आप लोग फार्मूला यूज कर सकते हैं। एक दूसरा तरीका क्या है, इसमें वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो आप लोग सीधे सीधे जब भी देखिए A cube plus B cube plus C cube minus three A B C पूछे तो डायरेक्ट आप लोग इसको इस सवाल को फार्मूला सॉरी डायरेक्ट इस सवाल को फार्मूले में पुट कीजिए, तुरंत आपको आंसर मिल जाएगा। तो क्या होता है यहाँ पर मैं लिख देता हूँ। तो सबसे पहले A plus B plus C होता है और अगले क्वेश्चन में यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो देखिए ए प्लस सी को यहाँ से आपको क्या लेना है, A plus B plus C, इसका स्क्वायर करना है माइनस थ्री, और यहाँ पे क्वेश्चन में क्या आ जाएगा आपका, यहाँ पे देखिए माइनस आपको क्या लेना है, ये मान लीजिए A B plus B C plus ये क्या आ जाएगा, सी ए आ जाएगा और ये कोष्ठ बंद हो जाएगा। अब देखिए ए प्लस बी का मान आपको कितना दे दिया गया है, सॉरी, देखिए A plus B plus C का मान आपको सिक्स दे दिया गया तो यहाँ पे सिक्स लिखेंगे। यहाँ पे इसका स्क्वायर करेंगे तो छः का स्क्वायर कर देंगे, कितना आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा। माइनस यहाँ पे कितना होता है, थ्री होता है, और ए बी का मान आपको कितना दे दिया गया है, A B plus B C plus C, आप लोग देख सकते हैं चार दे दिया गया है, तो चार से इसमें गुणा कर देंगे। जैसे इसमें हम लोग गुणा करेंगे तो यहाँ से हमें कितना मिल जाएगा, देखिए सिक्स मिल जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा छत्तीस माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा बारह, तो यहाँ से हमें यहाँ पे कितना आ जाएगा सिक्स गुणे कितना आ जाएगा चौबीस, चौबीस छः का कितना होता है तो एक सौ चौवालीस, यानी इस सवाल का right answer option number D इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये सवाल देखिए इस टाइप के भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे और इस समय तो ये ssc का फेवरेट हो गया है, बार बार पूछा गया है। देखिए under root x minus one upon under root x बराबर आपको कितना दे दिया गया है, अंडर रूट सिक्स दिया है। सॉरी बाई चांस अगर गलती से मिस्टेक हो गया होगा तो पता नहीं क्या पढ़े हमें खुद नहीं समझ में आया। चलिए एक और बात हम लोग पढ़ लेते हैं। देखिए under root x minus one upon under root x बराबर अंडर रूट सिक्स दिया है। अब हमसे क्या किसकी वैल्यू पूछा गया आप लोग देख सकते हैं x square plus one upon x square. तो डायरेक्ट आपको क्या करना है, इसका स्क्वायर करना है। तो जैसे ही स्क्वायर करेंगे x plus one upon x बराबर यहाँ पे सिक्स और प्लस उधर दो जाके जोड़ देंगे कितना आ जाएगा आठ आ जाएगा। तो जैसे इसका स्क्वायर करेंगे x square plus one upon x square, आठ का स्क्वायर क्या कर देंगे चौंसठ और माइनस दो घटा देंगे कितना आ जाएगा बासठ आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। देखिए अब ये सवाल पूछ दिया है तो यहाँ से देखिए अगर फ्यूचर में आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप लोग इसको नोट कर लीजिए। जब भी x plus one upon x बराबर अगर के दे दिया जाए, आपसे क्या पूछा जाए x square plus one upon x square, तो इसका डायरेक्ट रिजल्ट आप लोग याद रखे रहिए के स्क्वायर माइनस टू होता है। दूसरा क्या दे दे x minus one upon x बराबर अगर के दे दिया जाए तो आपसे x square plus one upon x square का मान पूछेगा, तो ये डायरेक्ट रिजल्ट क्या होता है के स्क्वायर प्लस दो होता है। और यहाँ से देखिए तीसरा फार्मूला आपका क्या बनेगा, देखिए तीसरा जो भी रिजल्ट हो आप लोग इसको नोट डाउन कर लीजिए। यहाँ से मान लीजिए x plus one upon x बराबर अगर के दे दिया जाए तो आपसे x cube plus one upon x cube पूछा जाए तो यहाँ से क्या होता है के क्यू और माइनस थ्री के होता है। और एक और रिजल्ट है इसको भी लिख लीजिए, x minus one upon x बराबर अगर के दे दिया जाए तो आपसे x cube minus one upon x cube का मान पूछा जाए तो यहाँ पे कितना आ जाएगा के क्यू प्लस यहाँ पे थ्री के आ जाएगा। यही इंपॉर्टेंट रिजल्ट है। एक और है और दो रिजल्ट बता है, देख लीजिए क्या पता अगर फ्यूचर में क्वेश्चन आ जाए। जैसे मान लीजिए x plus one upon x बराबर अगर के दे दिया जाए, आपसे x minus one upon x का मान पूछा जाए तो क्या होता है अंडर रूट में के का स्क्वायर माइनस फोर होता है। और यहाँ से दूसरा रिजल्ट क्या बनता है x minus one upon x बराबर अगर के दे दिया जाए तो आपसे x plus one upon x की वैल्यू पूछी जाए तो डायरेक्ट रिजल्ट क्या होता है के स्क्वायर प्लस फोर होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि सारे कंसेप्ट आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब देखिए ये, ये भी सवाल समझ जाइए, इतनी बार ssc द्वारा पूछा गया है कि आपको मैं बता नहीं सकता हूँ। तो आपको देखिए डायरेक्ट इसका फार्मूला क्या होता है, देखिए लिखा गया है इसका फार्मूला मैं लिखता हूँ, आप लोग अच्छे से समझिए। देखिए यक्स की पावर फोर प्लस यहाँ पे आपको y की पावर फोर दिया गया है ना, y की पावर फोर और प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका यक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर आ जाएगा। ये बराबर क्या होता है, तो ये बराबर होता है यक्स स्क्वायर और एक्स वाई, क्या हो जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर एक्स वाई और प्लस यहाँ पे क्या आ जाएगा वाई स्क्वायर। और अगले क्वेश्चन में हमारा क्या बनेगा, देखिए x square minus x y और ये प्लस कितना आ जाएगा वाई स्क्वायर आ जाएगा। अब देखिए आपको देखिए यक्स की पावर फोर प्लस वाई की power four plus x square y square का मान आपको कितना दे दिया गया है, इक्कीस दे दिया गया है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, इक्कीस लिखेंगे, लिखेंगे ना, और इक्वल कर देंगे किसके, देखिए x plus sorry x square plus x y plus y square बराबर सात, तो यहाँ पे सात लिखेंगे और यहाँ से देखिए x square minus x y plus y square लिख सकते हैं। और सात को जैसे क्या कर देंगे, देखिए इक्कीस को अगर सात से डिवाइड करेंगे कितना बार में जाएगा, तीन बराबर। तो यहाँ से देखिए x square minus x y plus y square बराबर आपको कितना मिल जाएगा, थ्री मिल जाएगा। तो इसको मिटा देता हूँ, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए ये डायरेक्ट आप लोग यहाँ से समझ लीजिए। देखिए इसका मान हमें कितना मिल गया है, थ्री मिल गया है। अब देखिए इसका मान हमें कितना मिल गया था, देखिए यहाँ पे क्वेश्चन में दिया है सेवन दे दिया गया है। अब आप लोग देखिए यहाँ से आप लोग डायरेक्ट कर सकते हैं। जैसे देखिए इसको समीकरण, इस वाले टर्म को समीकरण एक मानिए, इसको इक्वेशन नंबर दो मानिए। अब इन दोनों को जैसे जोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए टू कोष्ट में x square plus y square मिल जाएगा, क्योंकि एक्स वाई यहाँ पे माइनस एक्स वाई है प्लस वाई है, कट जाएगा। तो यहाँ से देखिए हमें x square plus y square बराबर कितना मिल जाएगा, दस मिलेगा। सात तीन दस, यहाँ पे टू है तो आधा कर देंगे कितना आ जाएगा पाँच। तो यहाँ से एक्स वाई बराबर निकालेंगे, डिफरेंस कितना आ जाएगा चार, दो से डिवाइड कर देंगे कितना आ जाएगा दो आ जाएगा। अब आप लोग देखिए जो हमसे पूछा गया, क्या पूछा गया, डायरेक्ट अगर गुणा करेंगे तो हमसे पूछा गया है y square plus x square और बटा में क्या आ जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर आ जाएगा, यही हमसे दिया गया है। अब आपको करना क्या है भैया, तो कुछ नहीं करना है। देखिए जैसे x square plus y square का मान कितना रखेंगे, यहाँ पे पाँच रखेंगे और देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर है तो इसका अगर स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ से ये मान आपको कितना मिल जाएगा, चार मिल जाएगा। तो इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा, पाँच बटा में चार, मतलब ऑप्शन नंबर पहला इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए क्या लिखा गया है, लिखा गया है five x plus one upon three x बराबर फोर दे दिया गया है। हमसे nine x square plus one upon पच्चीस एक्स स्क्वायर का मान हमसे पूछा गया है। अब देखिए आपको करना क्या है इसमें, देखिए आपको कुछ नहीं करना है, सीधे सीधे यहाँ पे देखिए हमसे नाइन पे फोकस कीजिए, नाइन एक्स स्क्वायर पूछा गया है। तो हम लोग देखिए ऊपर वाले इसमें इक्वेशन में क्या करेंगे, इसमें हम लोग तीन बटा पाँच से जैसे गुणा कर देंगे तो तीन बटा पाँच से जैसे हम लोग गुणा करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए हमें मिल जाएगा यहाँ पे मिलेगा five x plus one upon three x बराबर, देखिए तीन बटा पाँच से गुणा किए हैं तो पाँच चार तिहाई बारह, यहाँ पे हमें कितना मिल जाएगा, बारह बटा में पाँच मिल जाएगा। अब इसी का स्क्वायर करना है तो यहाँ पे हम लोग के मान लेते हैं के का स्क्वायर। आप लोग समझिए इसको हम के पुट कर दिए हैं ना, तो के का स्क्वायर हो जाएगा। देखिए थोड़ा जगह कम है क्योंकि घर पे रहते घर पे रहते थे तो वहाँ पे दूसरे सिस्टम से पढ़ाते थे, इस समय मोबाइल से पढ़ा रहा हूँ। तो चलिए आप लोग अच्छे से समझिए। देखिए यहाँ से क्या करना है, देखिए बारह का स्क्वायर कर देंगे कितना आ जाएगा एक सौ चौवालीस, और पाँच का स्क्वायर कितना आ जाएगा पच्चीस आ जाएगा। अब यहाँ पे माइनस क्या होता है, जस्ट बड़ा बताया हूँ, x plus x plus one upon x बराबर अगर के दे दिया जाए तो एक्स स्क्वायर का मान पूछे क्या होता है, के स्क्वायर माइनस टू, तो यहाँ पे टू तो रहेगा लेकिन यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे देखिए यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, ए सॉरी यहाँ पे वो वन मिनट, जैसे देखिए यहाँ पे मैं क्या किया था, तीन बटा पाँच से गुणा किया था ना, तीन बटा पाँच से गुणा किया था तो यहाँ पे कितना बनेगा, थ्री बनेगा और नीचे यहाँ पे पाँच बनेगा। तो जैसे गुणा करेंगे करेंगे आप लोग तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सिक्स बटा में पाँच। अब देखिए इधर पच्चीस दे दिया गया है, इधर पाँच दिया गया है, तो इसमें हम लोग पाँच से गुणा कर देंगे ऊपर नीचे, तो पाँच छः के तीस और पाँच या पच्चीस। अब देखिए एक सौ चौवालीस में से अगर आप लोग तीस घटा देंगे तो आंसर कितना मिल जाएगा, एक सौ चौदह बटा में कितना आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। देखिए मैं आपको बता दूं, देखिए five x plus one upon three x बराबर अगर फोर दे दिया गया है तो सीधे सीधे आपको क्या करना था, शुरुआत में मैं बताया हूँ क्या करेंगे आप लोग, तीन बटा पाँच से गुणा कर देंगे तो ये टर्म आ जाएगा, ये वाला टर्म आएगा, उसके बाद से फर्दर आगे सॉल्व करेंगे तो आपका राइट आंसर आ जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए ये भी क्वेश्चन बहुत बार रिपीट करके पूछा गया है डाटा चेंज कर करके। तो सीधे सीधे आपको क्या करना है, देखिए एक्स प्लस वाई बराबर फोर दिया है। देखिए अगर पीछे से बैकग्राउंड में अगर कोई आवाज़ आए तो उसके लिए दिल से सॉरी, आप लोग पढ़ने पे फोकस कीजिए। देखिए एक्स प्लस वाई बराबर फोर दे दिया गया है और one upon x plus one upon y बराबर सोलह बटा में पंद्रह दे दिया गया है। हमसे x cube plus y cube का मान पूछा गया है। देखिए इस सवाल को लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है, आपको बेस्ट अप्रोच बताता हूँ। तो देखिए इसका इसमें गुणा कीजिए, इसका इसमें गुणा करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए हमें मिलेगा एक्स प्लस वाई और बटा में क्या आ जाएगा हमारा एक्स वाई बराबर यहाँ पे कितना आ जाएगा सोलह बटा में कितना आ जाएगा पंद्रह आ जाएगा। और एक्स प्लस वाई का मान कितना दे दिया गया है, चार दे दिया गया है। तो डायरेक्ट मैं यहाँ पे चार पुट कर देता हूँ। देखिए जैसे यहाँ पे चार पुट करेंगे ये चार से सोलह कट जाएगा, कितनी बार में जाएगा चार बार में, चार बार में चला जाएगा। तो यहाँ से डायरेक्ट अगर आप लोग सोचिए ऐसे, यहाँ से अगर हम लोग एक्स वाई बराबर निकालेंगे तो कितना मिल जाएगा हमें, पंद्रह बटा में ये चार आ जाएगा, पंद्रह बटा में चार आ जाएगा। अब देखिए x cube plus y cube का मान हमसे पूछा गया है, तो डायरेक्ट आपको क्या करना है, फार्मूला पुट करना है। ए प्लस बी का क्यू अगर आप लोग लगाएंगे तो क्या होगा, a cube plus b cube plus three a b कोष्ट में ए प्लस बी होता है, ये डायरेक्ट फार्मूला होता है। तो यहाँ से आपको कुछ नहीं करना, देखिए चार का स्क्वायर कर देंगे चौंसठ और यहाँ पे x cube plus y cube के स्थान पे हम लोग के ले लेते हैं, प्लस यहाँ पे कितना आ जाएगा थ्री, और एक्स वाई का मान कितना दिया है, एक्स वाई का मान यहाँ पे मैं निकाल दिया हूँ पंद्रह बटा में ये चार दिया गया है, और देखिए एक्स प्लस वाई का मान ये चार है, ये चार से ये चार कैंसिल हो जाएगा, ये चार से इस चार को डिवाइड कर देंगे, पंद्रह तिया पैंतालीस, चौंसठ में से अगर आप लोग पैंतालीस घटा देंगे तो यहाँ पे घटा दीजिए कितना बचेगा चौदह, चौदह में से पाँच जाएगा नाइन, यहाँ पे कितना आ जाएगा उन्नीस। तो इस सवाल का राइट आंसर यानी ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो चलिए आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए फर्दर ये भी क्वेश्चन उसी टाइप का है। देखिए एक्स माइनस वाई बराबर यहाँ पे माइनस दे दिया गया है ग्यारह, यहाँ पर भी माइनस दे दिया गया है। डायरेक्ट अगर आप लोग लिखना चाहेंगे तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, देखिए वाई माइनस यक्स बराबर क्या आ जाएगा हमारा एक्स वाई बराबर कितना आ जाएगा ग्यारह बटा में चौबीस आ जाएगा। देखिए यहाँ पे हमें क्या दिया है, यहाँ पे क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे एक्स माइनस वाई, यहाँ पे वाई माइनस एक्स है, तो माइनस जैसे यहाँ से कॉमन कर लेंगे तो हमें क्या मिलेगा, आगे माइनस लग जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स माइनस वाई आ जाएगा, आ जाएगा ना। देखिए सीधे सीधे आपको क्या करना है, तो यहाँ पे ग्यारह जैसे पुट करेंगे तो देखिए यहाँ से ग्यारह से ये भी ग्यारह कट जाएगा, तो यहाँ से एक्स वाई बराबर आपको कितना मिल जाएगा, देखिए एक्स वाई बराबर डायरेक्ट अगर आप लोग निकालेंगे तो एक्स वाई बराबर माइनस यहाँ पे चौबीस आ जाएगा। पुनः आपको क्या करना है, देखिए जैसे अगर आप लोग इसका स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का गुणा करेंगे तो चौबीस का स्क्वायर कितना होता है, तो पाँच सौ छिहत्तर होता है, पाँच सौ छिहत्तर होता है ना। अब देखिए पुनः आपको क्या करना है, x cube minus y cube करना है, मतलब <coughs> सॉरी देखिए यहाँ पे x माइनस वाई का फार्मूला लगाएंगे तो ग्यारह का क्यू कर देंगे आपको कितना मिल जाएगा तेरह सौ इकतीस, ग्यारह का क्यू कितना होता है तेरह सौ इकतीस बराबर। अब आपको देखिए इसके स्थान पे मैं के लेता हूँ तो यहाँ पे के लिख देता हूँ, उसके बाद से माइनस और यहाँ पे एक माइनस है, यहाँ पे माइनस थ्री इंटू यहाँ पे कितना आ जाएगा चौबीस आ जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा इलेवन आ जाएगा, और यहाँ पे कितना आ जाएगा प्लस, क्योंकि माइनस चौबीस है तो माइनस यहाँ पे प्लस आ जाएगा। अब देखिए चौबीस यहाँ कितना होता है बहत्तर, बहत्तर का ग्यारह में गुणा करेंगे तो यहाँ पे दो सात दो नौ, यहाँ पे कितना आ जाएगा सात आ जाएगा, यानी सात सौ बानवे। इन दोनों का डिफरेंस जैसे अगर आप लोग निकालेंगे तो आपको कितना मिल जाएगा तेरह सौ इकतीस में से सात सौ बानवे अगर आप लोग घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, तो ये पाँच सौ उनतालीस और प्लस देखिए हमसे प्लस में दिया है एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का मान निकाल दिया हूँ, कितना आ जाएगा पाँच सौ छिहत्तर। तो इसमें क्या कर देंगे पाँच सौ छिहत्तर ऐड कर देंगे तो ये बी वाला ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन भी ssc कई बार पूछ चुकी है, तो बस रिपीटेड क्वेश्चन लिया हूँ, हो सकता है आपके एग्जाम में आ जाए। देखिए अगर आप लोग इस वाले टर्म को देखिए, यहाँ पे अगर आप लोग इसको इसको लिखना चाहते हैं तो क्या कर देंगे, जैसे अगर आप लोग सोचिए यक्स क्यू से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे आपको कितना मिलेगा, तो यहाँ पे x cube minus one upon x cube और माइनस कितना मिल जाएगा पाँच मिल जाएगा। और बटा में क्या करना है, देखिए यहाँ पे यक्स क्यू और प्लस यहाँ पे कितना आ जाएगा, सॉरी यहाँ पे माइनस रहेगा, आप लोग अच्छे से समझिए, यहाँ पे one upon minus x cube और प्लस यहाँ पे सात आ जाएगा।
अब देखिए यहाँ पे क्या दिया है, x minus sorry x minus one upon x बराबर पाँच दे दिया गया है। तो डायरेक्ट यहाँ से मैं आपको बता चुका हूँ शॉर्टकट क्या करना है, x cube minus one upon अगर यक्स क्यू निकालेंगे तो पाँच का क्यू कर देंगे एक सौ पच्चीस और प्लस थ्री के पाँच तिहाई पंद्रह ऐड कर देंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, तो एक सौ चालीस मिल जाएगा। समझ रहे हैं। तो यहाँ पे मान लीजिए के क्यू आ जाएगा, के क्यू बराबर कितना आ जाएगा, एक सौ चालीस आ जाएगा, आ जाएगा ना। अब एक सौ चालीस जैसे यहाँ पे पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए एक सौ चालीस माइनस पाँच बटा में कितना आ जाएगा, एक सौ चालीस प्लस सात कर देंगे तो एक सौ सैंतालीस, इसको घटा देंगे तो एक सौ पैंतीस और बटा में एक सौ सैंतालीस। अब क्या कर देंगे, तीन से डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, पैंतालीस, ये सी वाला ऑप्शन आ जाएगा ना। आप लोग इतना तो डिवाइड कर ही सकते हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या दिया गया है, देखिए इस टाइप का क्वेश्चन भी दिया गया है, तो सोच रहा हूँ इसको बंद कर देते हैं, पीछे से बहुत आवाज़ आ रही है। चलिए कोई नहीं, हम लोग पढ़ते हैं, थोड़ा सा रूम से बाहर हूँ, आप लोग इतना एडजस्ट कर लीजिए, बाकी बस जल्दी ही घर जाने वाला हूँ। देखिए थोड़ा पर्सनल काम पड़ गया था, इसी वजह से आया हूँ। देखिए आपको क्या करना है, सीधे सीधे ये इक्वेशन को पढ़िए। लिखा गया x square minus five x square sorry x square minus five under root two x plus one. अब आपको क्या करना है, देखिए इसमें भी एक्स से आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। जैसे डिवाइड करेंगे तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा, देखिए x plus one upon x बराबर फाइव अंडर रूट क्या मिल जाएगा, दो मिल जाएगा। अब देखिए ये वाले टर्म को देखिए, जैसे आप लोग इसमें से क्या कर देंगे, यक्स कॉमन करेंगे तो यहाँ पे यक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या मिलेगा आपका, यक्स स्क्वायर मिल जाएगा, बटा में यहाँ पे क्या आ जाएगा, x plus one upon x आ जाएगा, और यक्स जो जो कॉमन ऊपर किए हैं नीचे किए हैं क्या हो जाएगा, कट जाएगा। तो आपको बस इसको सॉल्व करना है। देखिए इसका अगर ये के स्क्वायर वाला समझ रहे हैं, मतलब x square plus one upon x square अगर निकालेंगे, उसी को मैं के ले लिया हूँ, तो यहाँ पे कितना मिल जाएगा, देखिए पाँच का स्क्वायर कर देंगे पच्चीस, दो का स्क्वायर, दो का अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे दो, पच्चीस दूना के पचास, और माइनस टू घटा देंगे कितना आ जाएगा, अड़तालीस आ जाएगा। जस्ट आपको क्या करना है, वैल्यू पुट करना है। यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, अड़तालीस लिख सकते हैं, बटा में इसका मान हमें कितना दे दिया गया है, तो यहाँ पे मैं निकाल दिया हूँ पाँच अंडर रूट टू दे दिया गया है। अंडर रूट टू से ऊपर नीचे क्या कर देंगे, गुणा कर देंगे, तो दो से यहाँ पे गुणा कर देंगे दो, अंडर रूट टू का दो से कर देंगे यहाँ पे चौबीस, चौबीस अंडर रूट टू, तो ये ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए ये सवाल एच डब्ल्यू में है, आप लोग इस सवाल को कमेंट करके आप लोग इसका आंसर हमें बता सकते हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, आपको देखिए कुछ नहीं करना है, यहाँ पे मैं बता दिया हूँ, यहाँ पे कुछ नहीं करना है। जो लिखा गया है नाइन क्वेश्चन में a square plus b square, तो जैसे अंदर गुणा करेंगे यहाँ पे क्या हो जाएगा, nine a square plus nine b square plus c plus बीस बराबर आपको कितना दे दिया गया है, बारह ए प्लस बी।
सॉरी बारह, कोष्ट में ए प्लस टू बी दिया गया है। अब देखिए इस सवाल को लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है, मैं आपको बेस्ट अप्रोच क्या बताया हूँ। देखिए यहाँ पे जो बारह है बस आगे आपको दो बनाना है, तो दो यहाँ से आप लोग सोचिए दो कॉमन कर लीजिए, छः यहाँ पे अंदर चला जाएगा और यहाँ पे कितना आ जाएगा बारह बी आ जाएगा, बारह बी आ जाएगा, सी नहीं दिया है तो छोड़ दीजिए। अब आपको क्या करना है, बस कंपेयर करना है। देखिए इसका इस वाले टर्म से कंपेयर करेंगे तो ए बराबर आपको कितना मिलेगा, इसका कोफिशिएंट कितना है सिक्स है, यहाँ पे नाइन है, जैसे तीन से काटेंगे तीन दूना के छः और तितली के नौ, ए बराबर दो बटा में तीन। और जैसे बी बराबर निकालेंगे तो देखिए इसका कोफिशिएंट बारह है, इसका नाइन है, तो बारह बटा में नौ कर देंगे, तीन से काटेंगे तो कितना आ जाएगा चार बटा में बी का मान कितना आ जाएगा चार बटा में तीन, और सी नहीं दिया है तो सी बराबर कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा, सी बराबर कितना आ जाएगा जीरो आ जाएगा। अब इसमें पुट कर देंगे वैल्यू। देखिए जैसे यहाँ पे अंडर रूट में है, ये मान लीजिए सिक्स दिया है, सिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे ए का मान कितना है दो बटा में यहाँ पे तीन है, ठीक, अब प्लस यहाँ पे नौ और बी का मान कितना है चार बटा में तीन है। अब इसी को डिवाइड कर दीजिए, देखिए तीन से छः को काटेंगे दो बार में, यहाँ पे तीन तीतली के नौ, देखिए दो दूना के चार और चार तीन बारह, बारह और चार अंडर रूट में कितना आ जाएगा सोलह, बाहर निकाल देंगे कितना आ जाएगा चार, क्योंकि सी का मान क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। तो इस सवाल का राइट आंसर बी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के क्वेश्चन भी बार बार पूछे गए हैं ssc के एग्जाम में। देखिए इस सवाल को, इसको भी लगाने के लिए मल्टीपल अप्रोच है, आपको मैं बेस्ट अप्रोच बताऊंगा जो आप लोग एग्जाम में लगा सकते हैं। तो सबसे पहले चलिए एक बार क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। देखिए टू एक्स प्लस वाई का cube minus x minus two y का क्यू बराबर हमें क्या दे दिया गया, देखिए एक्स प्लस थ्री वाई और a x square plus b y square plus three x y, हमसे a plus two b plus c का मान हमसे पूछा गया है। तो सबसे पहले देखिए इस सवाल को वैल्यू पुटिंग से लगाइए। एक तो जनरली फार्मूला क्या है, इसको आप लोग तोड़िए, फार्मूला लगाइए, फिर सॉल्व करेंगे तो उस तरह ज़्यादा लंबा प्रोसेस चला जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है। देखिए हमसे सारे वैल्यू किस में दिया गया है, प्लस में दिया गया है, मतलब यहाँ पे हम लोग वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो हमें देखिए यहाँ पे x बराबर y बराबर क्या लेना है, वन लेना है। जैसे वन लेंगे देखिए यहाँ पे कितना आ जाएगा तीन, तीन का क्यू कर देंगे कितना आ जाएगा, तीन का क्यू कर देंगे यहाँ पे कितना बनेगा आपका सत्ताईस बन जाएगा। उसके बाद से माइनस, यहाँ पे वन में से माइनस दो घटाएंगे कितना आ जाएगा माइनस वन, माइनस वन का क्यू कर देंगे माइनस वन, यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा वन बराबर। देखिए यहाँ पे तीन प्लस एक यहाँ पे कितना आ जाएगा चार आ जाएगा। कोष्ट में आपको क्या मिलेगा, देखिए कोष्ट में आपको देखिए यहाँ पे जैसे वैल्यू पुट करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, देखिए ए प्लस यहाँ पे बी प्लस क्या मिल जाएगा सी मिल जाएगा। बस आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। देखिए सत्ताईस एक अट्ठाईस और चार सते अट्ठाईस, ये चार से कट जाएगा, तो मतलब A plus B plus C बराबर आपको कितना मिल गया है, सात मिल गया है। लेकिन सोचिए यहाँ पे बी हमारा क्या है, दो बार है, इसको दो बार लिख सकते हैं ना, तो इसमें एक बार और आपको वैल्यू पुट करना है। पुनः अगर आप लोग सोचिए हमें बी का मान ज्ञात करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, तो यक्स बराबर क्या लेना पड़ेगा, जीरो लेना पड़ेगा।
यक्स बराबर जीरो और वाई बराबर आपको क्या लेना पड़ेगा, वन लेना पड़ेगा। बस जैसे वन लेंगे, देखिए जीरो करेंगे, यक्स का मान जीरो, यहाँ से वन माइनस इस वाले टर्म में देखिए जीरो माइनस अगर क्या कर देंगे, दो का क्यू कर देंगे तो माइनस एट माइनस माइनस यहाँ पे प्लस कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। और बराबर यहाँ पे देखिए यक्स बराबर जीरो तो यहाँ पे थ्री और कोष्ट में देखिए ये सारे टर्म ये भी जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो, मतलब यहाँ पे बी आ जाएगा। यहाँ से अगर आप लोग डिवाइड करेंगे, देखिए आठ एक नौ, तीन से काट देंगे तीन बार, मतलब बी बराबर कितना आ गया है तीन। इन दोनों को ऐड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। इस सवाल का राइट आंसर दस यानी ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे देखिए, ये भी सवाल दो तीन बार रिपीट करके पूछा गया है। देखिए लिखा गया है टेन की power four sorry ten x की power four plus five y की power four plus seven z की पावर फोर बटा में तेरह x square y square plus six y square z square plus three z square y square. अब देखिए ऐसे क्वेश्चन में आपको क्या करना पड़ेगा, सीधे सीधे यक्स बराबर वाई बराबर जेड बराबर के पुट कर लीजिए या वन पुट कर लीजिए, बात एक ही है ना। डायरेक्ट पुट करेंगे, देखिए दस पाँच पंद्रह, पंद्रह सात यहाँ पे कितना आ जाएगा, बाईस आ जाएगा। और तेरह छः उन्नीस, उन्नीस तीन कितना आ जाएगा, ये भी बाईस कट जाएगा। तो इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा, वन। <coughs> देखिए गला भी थोड़ा बैठा है तो बीच बीच में आवाज़ बदल जा रही होगी, तो उसके लिए भी सॉरी, यानी ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। क्या करेंगे, थोड़ा सा बस पर्सनल काम पड़ गया था इसलिए आ गया हूँ और इसलिए वीडियो नहीं आ पा रही थी। X plus one upon x बराबर वन दे दिया गया, हमसे इतने का मान पूछा गया है। अब आपको क्या करना है, देखिए आपको कुछ नहीं करना है। देखिए डायरेक्ट क्या रिजल्ट होता है, देखिए आप लोग अगर इसको याद रखे रहेंगे, जब भी आपको x plus one upon x बराबर वन दे दिया जाए तो डायरेक्ट इसका मान यक्स क्यू बराबर क्या आ जाएगा, माइनस वन आ जाएगा। आप लोगों को प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है, देखिए प्रूफ का समय चला गया है, टाइम रहेगा जिस दिन उस दिन बाद में प्रूफ करेंगे, लेकिन आपको कुछ प्रूफ में भी कुछ नहीं करना है। बस ये क्या बनेगा, यक्स ये क्यों बनता है तो आप लोग समझिए, यहाँ पे प्रूफ की ज़रूरत नहीं है, अभी समझा दूंगा, लेकिन जानते हैं थोड़ा सा बाहर हूँ और आवाज़ भी आ रही है, बीच बीच में लाइट भी कट जा रही है, तो कोई बात नहीं, आप लोग इसको डायरेक्ट याद रखे रहिए, डायरेक्ट आपसे ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जैसे अगर आप लोग क्यू करेंगे, देखिए सबसे पहले यक्स की पावर इवन है तो इवन जैसे रखेंगे तो यहाँ पे प्लस वन आ जाएगा, और यहाँ पे देखिए ये नाइन दिया है तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे फिर प्लस वन, फिर माइनस वन और यहाँ पे प्लस वन दिया है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं, ये टर्म इससे कट जाएगा और ये वाला टर्म इससे कट जाएगा, तो वन इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए ये भी क्वेश्चन ssc कई बार पूछ चुकी है इस टाइप के सवाल। X plus one upon x बराबर दो दे, दे दिया गया है, यक्स की power fifty seven plus one upon x की पावर फिफ्टी सेवन, तो यहाँ पे क्या पुट करना है, यक्स बराबर हमेशा आपको वन पुट करना है। जब भी इस टाइप का क्वेश्चन, जब भी अगर इस टाइप का क्वेश्चन आए तो आपको x plus one upon x बराबर दो दिया जाए तो यक्स बराबर वन पुट कर देंगे तो इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा, देखिए वन प्लस वन बटा में वन, यानी इस सवाल का राइट आंसर दो ही आएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। अब देखिए ये सवाल बहुत अच्छा पूछा गया है और ये बार बार दो तीन बार एग्जाम में डाटा रिपीट करके बदल चेंज करके पूछा गया है, तो आप लोग इसको समझिए। देखिए यक्स बराबर under root five minus under root four बटा में under root five plus under root four दिया गया है और वाई बराबर आपको इतना दे दिया गया है। तो सीधे सीधे देखिए आप लोग देखिए यहाँ पे यक्स दिया है, यहाँ पे वाई, हमसे x square minus x y minus y square पूछा गया है और उसके बाद से देखिए x square plus x y plus y square पूछा गया है। ऐसे टर्म में आपको क्या करना है, सबसे पहले देखिए यहाँ पे एक्स वाई दिया है और आपको क्या करना है, डायरेक्ट एक्स वाई निकालिए। देखिए जो यहाँ नीचे टर्म है ये ऊपर टर्म है, जैसे अगर आप लोग गुणा करेंगे तो एक्स वाई का मान कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, आ जाएगा ना। अगर वाई बराबर इसको लिखना चाहते हैं तो ये क्या आ जाएगा, वन अपान यक्स आ जाएगा। अब देखिए जब भी अगर आपको एक्स वाई बराबर वन दिखे और इन दोनों का टर्म अगर आप लोगों देख रहे होंगे ये कट जा रहा है तो यक्स वाई बराबर वन दे दिया गया है, तो डायरेक्ट आपको क्या मिलता है, रिजल्ट मिलता है। ये बार बार SSC इस पे सवाल पूछिए तो one upon x plus one upon x का मान डायरेक्ट आपको क्या मिलेगा, तो आप लोग इसको याद रखे रहिए, यहाँ पे टू आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे जो टर्म दिया गया है इस पे फोकस कीजिए, पाँच और चार जोड़ देंगे कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। और बटा में आपको क्या करना है, पाँच और चार का डिफरेंस निकाल देंगे, वन आ जाएगा, आ जाएगा ना। देखिए डायरेक्ट इस सवाल का शॉर्ट अप्रोच बता रहा हूँ। देखिए लगाने को तो मल्टीपल अप्रोच है, लेकिन एग्जाम वाली अगर आप लोग अप्रोच बोलेंगे तो यही अप्रोच है। तो इन दोनों का अंतर लेंगे वन आ जाएगा और यहाँ से x plus one upon x बराबर आपको कितना मिल जाएगा, अट्ठारह मिल जाएगा। अब जैसे देखिए अगर आपको x square minus one upon x square बराबर निकालेंगे, अठारह का स्क्वायर कर देंगे तीन सौ चौबीस और माइनस दो घटा देंगे, यहाँ से कितना मिल जाएगा, तीन सौ बाईस मिल जाएगा, तीन सौ बाईस मिल जाएगा ना। तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी समझ में आ गया होगा। अब आपको क्या करना है, देखिए हमें देखिए, और यहाँ पे मैं आपको बता दिया हूँ y को वन अपान यक्स लिखेंगे तो जैसे यहाँ पे लिखेंगे तो देखिए ये क्या बनेगा आपका, यहाँ पे ना देखिए क्वेश्चन को आप लोग यहाँ पे करेक्ट कर लीजिए, यहाँ पे मिस्टेक है, यहाँ पे प्लस रहेगा, ये जो टर्म वाला है देखिए यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, हम्म, इसको यहाँ पे प्लस बना लीजिए ना, क्योंकि यहाँ पे प्लस रहेगा। चलिए आप लोग समझ जाइए यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्लस आ जाएगा। अब देखिए आपको क्या करना है, डायरेक्ट अगर आप लोग इसमें वैल्यू पुट करेंगे, देखिए इसको मैं यहाँ से यहाँ पे लिख रहा हूँ तीन सौ बाईस लिखेंगे और यहाँ पे एक्स वाई का मान वन आया है तो जैसे घटा देंगे तो आपको कितना मिल जाएगा, तीन सौ इक्कीस बटा में तीन सौ बाईस है, देखिए प्लस वन कर देंगे यहाँ पे कितना आ जाएगा, तीन सौ तेईस आ जाएगा। तो यही अप्रोच है, यानी ऑप्शन नंबर ये डी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि यह भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया है।
अगर आप लोगों को कोई भी क्वेश्चन नहीं समझ में आता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, वहाँ पर भी मैं आपको समझा दूंगा। तो चलिए देखिए, कभी-कभी इजी क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। जैसे देखिए इसमें अगर आप लोग p कॉमन कर लेंगे तो ऊपर हमें क्या मिलेगा, देखिए टू पी मिल जाएगा, मिलेगा। यहाँ से p कॉमन कर लेंगे तो p plus one upon p plus, ये सॉरी यहाँ पे क्या दिया है, माइनस दे दिया गया है ना, माइनस यहाँ पे फाइव बराबर वन बाई टेन दे दिया गया। देखिए ये p से p कट जाएगा, तिर्यक गुणा कर देंगे कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा, बीस। अब मतलब हमसे p plus one upon p पूछा है तो बीस ये माइनस पाँच उधर चला जाएगा तो जुट जाएगा, कितना आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। यानी ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। उम्मीद कर रहा हूँ कि यह भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया है। आइए इस क्वेश्चन को भी देख लेता हूँ, सॉरी इस क्वेश्चन को हम लोग भी देख लेते हैं। देखिए ये भी क्वेश्चन क्या है, उसी टाइप का है, जस्ट मैं पीछे बता दिया हूँ। आपको क्या करना है, देखिए डायरेक्ट आप लोग ऐसे सोचिए इस सवाल को कैसे लगाया जा सकता है। तो देखिए यहाँ से p बराबर आपको under root two plus one under root two minus one. अब देखिए जो टर्म यहाँ पे ऊपर दिया गया है वही टर्म हमारा नीचे है, तो डायरेक्ट आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है। जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो पी क्यू बराबर आपको क्या ले लेना है, वन ले लेना है, और p plus one upon p आप लोग ज्ञात कर लीजिए, क्या मिलेगा। अब देखिए यहाँ पे दो, दो एक तीन, और दो और एक का डिफरेंस निकाल देंगे वन आ जाएगा। समझिए जैसे दो आ जाएगा, और देखिए इन दोनों ऊपर वाले को दो और एक तीन क्या जोड़ देंगे, जोड़ देंगे, और नीचे वाले में से दो में से एक घटा देंगे वन, यानी तीन दुना के कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। देखिए और यहाँ से देखिए आपको क्या निकालना पड़ेगा, तो आप लोग ऐसे सोचिए, देखिए जैसे यहाँ पे तिर्यक गुणा करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए पी क्यू प्लस यहाँ पे क्यू, अब बटा में यहाँ पे क्या आ जाएगा, पी इंटू क्यू आ जाएगा, आ जाएगा ना। अब देखिए ये जो टर्म क्यू है, क्यू को क्या लिख सकते हैं, वन अपान पी क्यू लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो डायरेक्ट मैं इसको मिटा के लिख रहा हूँ, आप लोग समझ जाइए। देखिए जैसे अगर आप लोग इसको लिखना चाहेंगे तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, तो यहाँ से मिलेगा देखिए P Q plus one upon P Q, यही ज्ञात करना है। छः का क्यू कितना आ जाएगा, दो सौ सोलह, और माइनस क्या कर देंगे, तीन छक छः तिरी अठारह, थ्री के होता है तो अठारह घटा देंगे, तो इस सवाल का राइट आंसर कितना आ जाएगा, एक सौ अंठानवे इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि यह भी क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया है। तो चलिए अगले क्वेश्चन पे देखिए, इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में भर भर के पूछा गया है, तो इसको भी आप लोग अच्छे से समझिए और देख लीजिए। देखिए लिखा गया है एक्स की power four plus one upon x की पावर फोर बराबर एक सौ बयालीस दे दिया गया है। तो देखिए अगर दोनों तरफ दो जोड़ देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, ये मिल जाएगा x square plus one upon x का ये क्या मिल जाएगा, sorry one upon x square का होल स्क्वायर मिल जाएगा, और ये मिलेगा आपका बारह का होल स्क्वायर। तो जैसे स्क्वायर से स्क्वायर डिवाइड कर देंगे कट जाएगा, मतलब समझ सकते हैं आप लोग, इतना तो समझ ही सकते हैं, तो बराबर ये बारह आ जाएगा। अब देखिए हमें यक्स की पावर सात तक जाना है, समझ रहे हैं। तो जस्ट अभी मैं बताता हूँ, आप लोग सोचिए। तो सबसे पहले यक्स प्लस वन निकालिए, तो यहाँ पर भी अगर दोनों साइड अगर दो ऐड कर देंगे तो ये क्या बन जाएगा, तो देखिए x plus one upon x बराबर आपको कितना मिल जाएगा, चौदह।
चौदह हो जाएगा। ये क्या बनेगा, x plus one upon x का होल स्क्वायर। तो जैसे अगर वह x plus one upon x निकालेंगे तो अंडर रूट में ये कितना आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि इतना समझ में आ गया होगा। अब देखिए जब इतना समझ में आ गया है तो इस वाले टर्म को क्या लिख सकते हैं आप लोग, इस वाले टर्म को लिख सकते हैं हम लोग, देखिए यक्स का cube plus one upon x cube, एक कोष्ट में, अगले कोष्ट में हमें क्या करना है, यक्स की पावर वन मिनट, देखिए यहाँ से हमें क्या निकालना पड़ेगा, यक्स की पावर फोर और प्लस वन अपान यक्स की पावर फोर और माइनस क्या आ जाएगा, x plus one upon x आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि इतना समझ में आ गया होगा। ये डायरेक्ट फार्मूला होता है, आप लोग नोट डाउन करना चाहते हैं तो कर लीजिए। ये सी एच एस एल 2023 में भर भर के इस पर क्वेश्चन पूछा गया था, cgl में भी पूछा गया था। सी एच एस एल में तो समझ जाइए यक्स की पावर एट पर भी क्वेश्चन आ गया है, तो समझ सकते हैं ये इस समय ssc का ट्रेंड चल रहा है। तो देखिए हमें x plus one upon x बराबर इतना दे दिया गया है। अब हमें यक्स क्यू तक जाना है तो डायरेक्ट अगर आप लोग इसका मान निकालेंगे तो हमें क्या मिलेगा, देखिए चौदह का अंडर रूट का क्यू करेंगे तो यहाँ पे हमें कितना मिल जाएगा, चौदह अंडर रूट में चौदह माइनस क्या होता है, थ्री अंडर रूट में क्या होता है, तो यहाँ पे चौदह जैसे घटा देंगे, चौदह में से तीन घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, ग्यारह अंडर रूट चौदह। तो ये कितना आ जाएगा, ग्यारह अंडर रूट चौदह। अब देखिए इसका मान आपको पता होगा क्योंकि क्वेश्चन में देखिए यक्स की power four plus one upon x की पावर फोर का मान यहाँ पे कितना दे दिया गया है, एक सौ बयालीस दे दिया गया है। तो जस्ट यहाँ पे हम लोग क्या रखेंगे, तो एक सौ बयालीस रखेंगे, हो जाएगा। उसके बाद से इसका मान देखिए, इसका मान यहाँ पे कितना निकाल दिया हूँ, तो अंडर रूट में ये चौदह निकाल दिया हूँ। अब देखिए यहाँ पर देखिए सबसे पहले ऑप्शन चारों में यूनिट डिजिट आप लोग देखिए यहाँ पे अलग अलग दिया है, तो आप लोग ऐसे समझिए सोचिए, अगर ग्यारह का दो में गुणा करेंगे यहाँ पे कितना आ जाएगा दो, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे अंडर रूट चौदह होगा, यहाँ पे रूट में कितना आ जाएगा अंडर रूट चौदह है ना। अब देखिए यहाँ पर भी अंडर रूट में चौदह है या अंडर रूट चौदह है, तो एक जैसे यहाँ पे माइनस कर देंगे तो यूनिट डिजिट कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा, मतलब एक ही ऑप्शन में है। तो इस सवाल का right answer option number A इस सवाल का राइट आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि ये यही, देखिए मैं आपको बता दूँ, ये क्वेश्चन आप लोग सोचिए, अगर आप लोग ये बीस क्वेश्चन कर लेते हैं, अगर इसमें से अगर आने वाले दिनों में एग्जाम में पूछा जाएगा तो यही क्वेश्चन पूछा जाएगा, बाकी किस्मत अच्छी रही तो यही क्वेश्चन को डाटा रिपीट करके बार बार पूछा जाता है। तो चलिए उम्मीद करता हूँ कि ये सेशन पसंद आया होगा। तो इसके बाद से आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। देखिए इसके बाद से मैं सोचा हूँ ट्रिग्नोमेट्री का करा दूँ, उसके बाद से ज्योमेट्री का, उसके बाद से मेंसुरेशन का, लगभग सारे टॉपिक मैं आपको कवर करवा दूंगा। बस आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है और शेयर करना है। बाकी जल्दी ही कल तक मैं घर पहुंच जाऊंगा, उसके बाद से आपको सेशन मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए तब तक के लिए नमस्कार, जय राम जी की।